बिजनेसमैन और मोटिवेशनल स्पीकर टी हार्व एकर कहते हैं, आप मुझे अपनी सिर्फ पाँच मिनट दीजिए, मैं आपकी लाइफ प्रेडिक्ट करके बता सकता हूँ कि आप फाइनेंशियली फ्री हो गए या नहीं, आप अमीर बनोगे या नहीं। ये ऐसा इतनी कॉन्फिडेंस से इसलिए कह पाते हैं क्योंकि इन्होंने सालों तक के मिलियनर बिलियनर की साइकोलॉजी के बारे में और माइंडसेट के बारे में स्टडी की है। इसमें अपने आप को इतनी परफेक्ट बना गई है कि आज तक कि इनका प्रेडिक्शन गलत नहीं हुआ है। वो हमारी लाइफ को कुछ चीज़ों पर देख कर के बता सकते हैं कि आप अमीर बनोगे या नहीं। ये एक ऐसे आदमी है जो आपके बॉडी लैंग्वेज को देखकर बता सकते हैं आप किस टाइप के आदमी हैं। ये आपकी कमियों को जस्ट पहचान सकते हैं और आप किस टाइप से माइंडसेट रखते हो ये आपको बता सकते हैं और आपको कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा मोटिवेट करती है आपके मोटिवेशन को पहचान सकते हैं। आपके बिहेवियर के बारे में भी बता सकते हैं। इन्हीं सब चीज़ों को आपको देख के साथ ही पहचान सकते हैं। आपको लगता होगा ये अपने मन से ही कुछ भी बताते होंगे, पर ऐसा नहीं है। इन्होंने सालों मेहनत की है इस चीज़ के लिए और अपनी इस कैपेबिलिटी को बिल्ड करने के लिए, और ये सभी जगह सही साबित हुए हैं। और आपको यकीन नहीं होगा कि अपने बिजनेस लाइन में भी बहुत ग्रेट हैं और अपने बिजनेस के थ्रू ही मिलियनर बने हैं, ना कि अपने ये हुनर वाली चीज़ से। इन्होंने बिजनेस में ही फोकस लगाया। हाँ, बट मैं ये बोल सकता हूँ कि इनकी जो कैपेबिलिटी है वो इनके बिजनेस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले की है। अगर मान लो उनके पास वो कैपेबिलिटी नहीं होती तो शायद इन्हें स्ट्रगल करना पड़ जाता, क्योंकि हर आदमी के पास एक न एक हुनर रहती है जिसे वो अपने मेन काम में उपयोग करता है और उसे वो बहुत काम भी आती है। ये एक ऐसे आदमी है जो अलग फील्ड में आके कुछ अलग फील्ड में काम किया और दूसरे फील्ड में बहुत आगे तक चले गए। इन्होंने उस कैपेबिलिटी को छोड़ते हुए एक अलग रूट बिजनेस में जाने की सोची, जबकि उन्हें बिजनेस के बारे में कुछ पता ही नहीं था, पर फिर भी वो अपने बिजनेस के थ्रू एक सक्सेसफुल मैन है। ऐसा इसलिए उनके माइंडसेट के कारण हुआ। इसके लिए उन्होंने बुक भी लिखी है जिसमें इन्होंने हमारे माइंडसेट के वर्किंग के बारे में बताई है। ऐसी क्या क्या माइंडसेट है जो हमारे सक्सेसफुल बनने में बहुत काम आती है। और उनकी बुक है the secrets of the millionaire mind. इसमें उन्होंने अपने माइंडसेट और थिंकिंग और साइकोलॉजिकल के बारे में बताई है, जो कि रियल लाइफ में काम करती है। और इसे माइंडसेट के थ्रू आप भी ग्रो कर सकते हो, वो भी बहुत जल्दी। इन्होंने उस बुक में बहुत सी चीज़ें लिखी हैं माइंडसेट के बारे में, पर मैं आज उस बुक से सिर्फ पाँच चीज़ें बताऊंगा जो कि बहुत जल्दी इफेक्ट करेगी आपके लाइफ में और हेल्प करेगी आपके सक्सेसफुल बनने में। और हम इस वीडियो में आपको इम्प्रूव करेंगे कि हमारे माइंडसेट के बारे में क्या क्या सोचना चाहिए, उसके बारे में क्या क्या फ़ायदे होते हैं जिनसे हमें सक्सेस मिल सकती है और अपने राह से भटके ना। आपके माइंड में एक ऐसे सोच डालेंगे कि आपको लगना चाहिए कि हमें एक मिलियनर और बिलियनर बनना ही है, क्योंकि हमारा माइंडसेट ही ऐसी है जो हमें अच्छी चीज़ें करने में बहुत प्रोत्साहित करती है। अगर हमारे अच्छे माइंडसेट रहेंगे तो हम अच्छे फील्ड भी सेलेक्ट करेंगे और अगर अच्छे फील्ड सेलेक्ट कर दिए तो इनडायरेक्टली हमारी लाइफ भी अच्छी होती चली जाएगी। तो पहली चीज़ है आपकी खुद की माइंड, क्योंकि आपका दिमाग आपकी कोई भी विश पूरी कर सकता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ज़्यादातर लोग इसे यूज़ करना नहीं जानते। उनको पता नहीं होता कि इसे कैसे यूज़ किया जाए। हमारे पास पास्ट की सोचने के लिए शक्ति है ताकि हम प्रॉब्लम्स को भूल सके, और हमारे पास फ्यूचर के बारे में सोचने की भी कैपेबिलिटी है ताकि हम प्रॉब्लम्स को इमेजिन करके उसे ठीक कर सके। इसके लिए हमें अपने माइंड को ट्रेन करना पड़ेगा ताकि वो कोई भी सिचुएशन में नेगेटिव चीज़ मत सोचे। बहुत ख़राब से ख़राब कंडीशन में भी वो पॉजिटिव थिंकिंग दे, क्योंकि पॉजिटिव थिंकिंग रहेगी तो हमें अच्छे अच्छे आइडिया आएंगे, और अगर अच्छे अच्छे आइडिया आते साथ हम उस पर काम करने स्टार्ट कर दिए तो बहुत जल्द हमें सक्सेस मिल ही जाएगी। तो इसीलिए अपने माइंड को कंट्रोल और इम्प्रूव करो।
दूसरा है डिपेंड अपॉन सिचुएशन। आपको ये कभी पता नहीं चलेगा हम सिचुएशन के हिसाब से पैसा कमा रहे हैं। जैसे मेरा सिचुएशन आता है मैं उसको सोच के उसके हिसाब से पैसा कमाता हूँ और उतना ही पैसा कमाता हूँ जितना मेरा सिचुएशन कह रही है। मतलब मान लो आपकी मंथली एक्सपेंसेस तीस हज़ार है और आप सोचते हो कि मैं पचास या साठ हज़ार रुपये मंथली कमाना चाहता हूँ क्योंकि उससे मेरी एक्सपेंसेस बिल्कुल भी हट जाएगी और कुछ पैसे भी बच जाएंगे। फिर आप उससे ज़्यादा कमाने की सोचते भी नहीं हो क्योंकि आपकी लाइफ उसमें ही अच्छी चल रही है, आपके पैसे भी बच जा रहे हैं थोड़े बहुत। बट आप जो मन चाहे वो ले नहीं सकते क्योंकि आपने उतना पैसा बिल्ड ही करके नहीं रखा है। आपको कुछ महंगी चीज़ें लेने के लिए उस टाइम आपको कुछ पैसे जमा करने पड़ेंगे। तो इससे यही हुआ ना कि आपकी कंडीशन के हिसाब से आप पैसा कमाने के लिए सोचे हो। आपकी कंडीशन जितनी भी ख़राब होती गई आप उससे थोड़ा बहुत ज़्यादा पैसा कमाने की सोचते हो, ना कि इतने का पैसा कमाऊँ कि हम फील ही ना हो कि हमारी कंडीशन कैसी है। इसीलिए आप अपने सोच को इम्प्रूव करो। इतना पैसे कमाने की सोचो हमारे मंथली एक्सपेंसेस हम बैठे बैठे ही कमा ले और हमें कोई भी एक्सपेंसिव चीज़ें लेने के लिए दो बार सोचना ना पड़े। एक एग्जांपल लेते हैं। मान लो आप हर रोज़ एक रेस्टोरेंट में जाते हो और रोज़ के रोज़ आप सेम ही डिश ऑर्डर करते हो जिसका प्राइस बहुत कम होता है और आप डेली वही खाते हो और ये सोचते हो दूसरा चीज़ खाऊंगा तो मुझे ज़्यादा पैसा पे करना पड़ेगा, तो आप इसके कारण वही वही चीज़ को रोज़ खाना भी पसंद करते हो। बट अमीर लोग ऐसा नहीं करते, वो रेस्टोरेंट आते हैं और बिना मेन्यू देखे ही अपने मनपसंद खाने का ऑर्डर देते हैं। तो आप लोग भी ऐसे एक रूट क्रिएट करो जहां आपकी सिचुएशन कैसी भी रहे, हमें मेन्यू कार्ड देखनी ना पड़े। तीसरा है फोकस ऑन अपॉर्चुनिटी। ये अक्सर होता है, अमीर लोग हर अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करते हैं और वहीं पुअर लोग 90% अपॉर्चुनिटी को देखकर उसमें खामियां निकालते हैं, उसे ये कह के हटा देते हैं कि ये मेरे लायक नहीं है। पुअर माइंडसेट के लोग अपने डर के आधार पर डिसीज़न लेते हैं और उन्हें डिसीज़न लेने के बाद भी ये मन में रहता है कि मैंने ये गलत किया या सही किया। इसलिए जो भी अपॉर्चुनिटी आ रही है उसे अच्छे से देखिए, उसके बारे में इन्फॉर्मेशन ले और हो सके तो थोड़े दिन उस अपॉर्चुनिटी में काम करे और कहीं वो अपॉर्चुनिटी आपको प्रॉफिट दिलाता है तो उसी अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करके उसी पे बहुत मेहनत करे। चौथा है हमारे थॉट्स। क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है आपके फ्रेंड्स और फैमिली में अगर आप किसी बड़े आदमी के बारे में बात करते हो तो कहते हैं अरे वो वो तो उनका किस्मत साथ दे गई और उनके पास थोड़ा सा पुरखौती पैसा भी था तो वो उनसे वो आगे बढ़ गए, पर फिर भी हो सकता है वो कर्ज में होंगे। कुछ ऐसी बातें सुनने मिलती है तो इसी से हम सबसे पहले डिमोटिवेट होते हैं और आगे सोचने की क्षमता खो देते हैं और ऐसी चीज़ें हमें थॉट्स में इफेक्ट डालती है। यही वो वजह है हमें वहाँ अच्छी चीज़ें सोचने में दिक्कत जाती है क्योंकि हमारे घर और बाहर के सराउंडिंग ऐसे हैं जो हमें नेगेटिव फील कराता है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि हमारे पेरेंट्स और दोस्त गलत बोलते हैं, पर वो खुद नहीं चाहते कि इतने रिस्क के साथ हम काम करें। पर बुरा ना मानो तो हमसे इससे दूर रहना चाहिए, हमें अपने लाइफ में बड़ा सोचना चाहिए, अच्छे अच्छे थॉट्स लाना चाहिए और हमेशा पॉजिटिव रहना चाहिए और हो सके तो इन लोगों की ऐसी ऐसी बातों को इग्नोर करना चाहिए बिकॉज हमें लाइफ में बहुत बड़ा करना है। फिफ्थ और लास्ट है बिलीफ। पुअर माइंडसेट के लोग कमी और अभाव पर बिलीव करते हैं। वे उस कहावत पर विश्वास करते हैं कि हमें लाइफ में सब कुछ तो नहीं मिल पाता, पुअर माइंडसेट के लोग सीमित सोच तक ही रहते हैं और अपने तक ही रह पाते हैं। उनको अपने काम के ऊपर बिल्कुल भी बिलीव नहीं रहता। वो दूसरों को देख करके अपना काम शुरू करते हैं। तो मैं आप लोग को ये रिकमेंड करूँगा कि आप अपने हर काम के ऊपर बहुत ज़्यादा बिलीव रखें। आपको ये लगना चाहिए आप जो भी काम कर रहे हो वो मैं सही कर रहा हूँ और बहुत अच्छे से कर रहा हूँ। और जो मैं काम कर रहा हूँ उसको आदमी लोग मेरा एग्जाम्पल लेके बताए कि इनके जैसा काम करे, अगर ये काम करना है आपको तो। अपने आप को इतना बेस्ट बनाए कि आपको दूसरे एग्जाम्पल के तौर पे यूज़ करे। तो यही इस बुक की पांच चीज़ें हैं जो जो टी हार्व एकर अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा इंप्लीमेंट करते हैं और इसी के थ्रू अपने लाइफ में बहुत सक्सेसफुल आदमी बन चुके हैं। और मैं चाहता हूँ इन सब चीज़ों को आप भी बहुत ज़्यादा इंप्लीमेंट करें अपने लाइफ में। ये चीज़ें हिडन इंप्रूवमेंट करती है आपके लाइफ को, आपकी सोच को, आपके माइंडसेट को बदलती है, आपको कंसिस्टेंट करती है अपने वर्क के ऊपर और हमेशा सबसे बड़ा सोचे। Thank you. वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।